जैबीम साथियो आज आपको एक कहानी से रूबरू कराऊंगा एक सची कहानी से रूबरू कराऊंगा बाबा सहीब के एक सची कहानी इसको सुनकर आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि किसी व्यक्ति के अंदर तना दिमाग कैसे हो सकता है किसी महापुरुष के अंदर त मिश्टर बनकर पहली बार भारत वापस लोटे और जब उन्हों ने कोट के अंदर कचेरी के अंदर कदम रखा तो लोगों ने जितने भी कोट के अंदर और वकील थे कि सबने बाबा साहिब को देखकर यह पैचान लिया था कि यह तो वही है जो महार जाती का वेक्टी है यह बाबबस और और जो दूसरे वकील थे उन्होंने बाबस चचिछलाय मारते हुए बाबस से बोला रहे हो बैरिस्टर कि तुम तो बहुत पर्डे लिखे विद्वान हो तुम्हें क्या जोट के अंदर बैटने की तुम तो भार भी धिखिया लगा लोगे तुम्हारी दुकान चल जाएगी लेकिन बाबसहेब ने उनकी उस टोन मारने को घलत नहीं समझा बाबसहेब ने उस बात पाप बुरा नहीं माना और बाबसहेब मुस्कुराते हुए ये बोले कि तुम ने ठीक कहा और बाबसहेब कचैरी के भार एक जगा जाकर अपना केस आने लगे रोजी रोटी चलती रही हल्का फुलका बेजिस बढ़ा कारोबार बढ़ा और उसी दौरान एक सेठ और एक सेठानी का एक बेटा जो एक लौता बेटा था उसको फासी की सजा बोली गई थी वो सेठ और सेठानी पूरी मुंबई में ऐसा कोई वकील नहीं छोड़ा जिसके घर वो ना घुमे जिसके पास भी जाते और जिसको भी वो फाइल दिखाते अपने बच्चे की वो मना कर देता कि तुम्हारा बच्चा नहीं बच पाएगा उसने बहुत पैसा खर्च कर दिया उस सेठ ने और वो सेठ ढूनता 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 पूरी मुंबई को खागालता हुआ उसी कचहरी के अंदर पहुँचा जिस कचहरी के बाहर बाबस साहिब बैठे हुए थे हमारे मसीय डॉक्तर भीम रॉम बेट गर बैठे हुए थे और जब उस कचहरी के अंदर उस सेठ ने अपने बच्चे की फाइल को दिखाया एक लोते बेटे की फाइल को दिखाया तो किसी भी वकील ने उसकी फाइल लेने से इंकार कर दिया कि इसमें कुछ नहीं हो सकता त कि उसेट ने ऐसे ऐसे बड़े बड़े वकीलों को दिखाया जो कानून को अपना घर मानते थे जो बोलते थे कानून तो हमारी मुठी में है ऐसे वकीलों को फाइल दिखाई लेकिन सबने उस फाइल को देखकर इंकार कर दिया और उस कचैरी के अंदर दो वकील बैठो है कुछ वकीलों ने फिर से बाबसाइब को पर टॉंड कस्ते हुए बोला क्यारे सेट तुम्हारा केस तो लड़ेगा वो जो भार बैठा हुआ है वो महार जाती है विक्ति वह बहुत विद्वान है वो पर लिकर आया है वह बाब वो मन से रो रहा था उसे एक आशा की किरन चाहिए थी वस क्योंकि उसका एक लौता बच्चा जिंदिगी और मौत के बीच में अटका हुआ था है और जब उस सेट lug maximize सुना उस्ण और सेट से बोला तो सेट उसकी बात मान कर वही पहुच गया बाब सहिब के पास और उसके बाब सहिप के चड़िबों में जाकर वो जा लोटा और बोला कि है बैरिश्टर है हे बाबस है मेरे बच्चे को बचा लो कि मैं क्या कर सकता हूं में क्या मदद करूँगा कि कि फाइल कि न naar कि कि और वक्ति को किसी और वकीलों को दिखा योगी उनको उनके पास मेरे पास क्या करने आए मैं और आप लहाखा- nesse नीज जाती से हुना सेट आप बड़े बड़े वकीलों को दिखाओ तो सेट ने बाबा सहीब की शगल देखकर बोला कि नहीं अगर मेरे बच्चे को कोई बचा सकता है तो बैरिश्टर आप बचा सकते हैं वरना पूरी दुनिया की ताकत कोई मेरे बच्चे को नहीं बचा सक यह मैं आपका चहरा पढ़कर बता रहा हूं कि बाबा साहिए मेरी बात आप मान लीजिए बैरिश्टर मेरी बात मान लीजिए क्योंकि मैं तो एक बात हूं मैं उस पीड़ा को सहन कर लूँगा लेकिन जो इसकी मां है जब उसकी मां को पता लगेगा कि उसका बच्चा नह बिजनेस है किसे कौन समभा लेगा क्या करूँगा मैं इसका जब बाबा सहीब ने सुना कि उसकी मा मर जाएगी तो बाबा सहीब को वह बात याद आई कि जब बाबा सहीब छोटे से थे बाबा सहीब की माता भीमा भाई ने एक बात कहीं थी कि भीमा अगर कभी जरुवत पड़े किसी निर्दोश की जान बचाने के लिए किसी का पूत की जान बचाने के लिए अगर किसी अच्छे काम के लिए जूट बोलना पड़े तो संकोच मत करना भीमा संकोच मत करना और बाबा सहेब ने फाइल देखी और बाबा सहेब ने फाइल देखकर बोला कि सेठ ये बताओ ये फाइल तुमने अब से पहले किसी और वकील को दिखाई तो सेठ ने बोला कि है पेरिष्टर मैंने यह फाईल दिखाई नहीं मैंने इस फाइल पर इतना नोट किया कि किसी की आने वाली तीन PDB कमा नहीं सकती मैंने इतना नोट इस फाइल पर खश कर दिया है बसाथ मेरे बच्चे को बचा लीजिए कि ऐसे वह जोड़ के वो गिल रहा था बाब सभी के चन्नों में गिड रहा था मदसेप के समय हाथ जोड़ रहा था ुशा और जब बाबा सहीनि उसकी पीड़ा सुनी उसकी फाइल देखी तो बाबास ने बोला कि जा सेट मैं तुम्हारी बच्चे का केस लड़ूगा जाओ और जब बाबा साहिब माने केस लड़ने को तो वो सेट बहुत खुश हुआ और उसने बोला कि मुझे यकीन है बाबा साहिब के मेरा बच्चा अब बच जाएगा जिन्दगी और मौत में मातर दस दिन का फास्ला था फासी को दस दिन बचे थे कचैरी लगी, अदालत लगी, कोट लगा आप सुनिये का बेड़े ध्यान से किसी व्यक्ति में इतना दिमाग कैसे हो सकता है हम क्यों बोलते है कि हमारे जो मसीय, हमारे रहबर बाबस से डॉक्टर भीम राउंबेगर जैसा दुनिया में और कोई नहीं हो सकता ऐसे नहीं बोलते हैं ये बात ये बात इसी नहीं बोलते हैं कि उन्हों नहीं ऐसा करके दिखाया उनके दिमाग की बड़े बड़े लोग दाद दिया करते थे कि इसी व्यक्ति के अंदर तुन दिमाग कैसे हो सकता है कोट लगा, कचैरी लगी कोट के अंदर तो दोनों पक्षों के वकील आए जब बात बोली गई तो जज ने बोला कि अम बेड़कर तुम कुछ दलील देना चाहोगे तो बाबा साहिब ने बोला कि नहीं ज़साब अपना फैसला सुनाई आप आप सोच रहे हैं अब वो सेट बड़े संकोच में था कि यह इसने तो बोला था कि मैं तुम्हारे बच्चे को बचा लूँगा और वे कोड़ में कोई दलील भी नहीं दे रहा है और बाबा साहिब ने बोल जाके ज़साब अप्छासला सुनाओ और वो सेट अपने मन में कह रहा था कि हम बेटकर तुम्हें हमारे साथ अच्छा नहीं कराई बैरिश्टर मैं बड़े आस के साथ तुम्हारे पास फाइल लेकर आया था मैं तुम्हारे चेहरे को देखका कह रहा था कि तुम मेरे बच्छे को बचा लोगे और जब फासी की सजा जज ने सुना दी और जब उसको लेकर गए सुनिएगा बड़े गोर से और इस वीडिये को जाज़े दाद शेयर भी किजेगा जब उस लड़के को फासी की और लेके गए और उसके गले में फंदा डाला ही था तो बबाबसाइब ने बोला बस जज साब बस आपने फासी की सजा दी थी आपने मौत नहीं दी थी आप देखिए बाबा साहिब का दिमाग और उसी दिन से ये कारवाय चली आती है कि सजाए मौत अगर किसी को मौत की सजादेनी होती तो सजाए मौत कहा जाता है ये नहीं कहा जाता कि सिर्फ फासी की सजा बाबा साहिब ने कहा कि बस जसाब आपने फासी की सज़ा दी थी आपने मौत नहीं दी थी और यह दिमाग देखकर बड़े से बड़े बैरिस्टर बड़े से बड़े जो लोग बावस है पे टोंट कसते था जो हमारे मसिया को नीच चुट बताते थे जो महर जाती के बताते थे वो लोग चुप हो गए और हमारे बाबा सहेब शेर की तरह उस बच्चे को छुड़ा कर उस मा के पास लेके गए कि ये ले तेरे तरह बच्चा और बाबा सहेब ने उस निर्दोस की जान बचाई ऐसे थे हमारे मसीह और हमारे मसीह ने हमें बहुत अच्छा जीवन देने के लिए बहुत कुछ सहा है तो आप सभी से गुजारीश है के बाबा सहेब की मुमेंट में हिस्सा बनिये, इस मुमेंट का हिस्सा बनिये और समझे के बाबा सहेब का कारुहा कैता हो उनकी कुर्बानिया काते किताबों में पढ़िये जय भीम जय भारत